Hello everyone, welcome back to Tayari online. मैं हूं सुधा। आज की वीडियो में हम जानेंगे 3 April 2021 के Daily Current Affairs एमसीक्यू के बारे में और साथ ही आपको बताए जाएंगे सभी प्रश्न से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को आप अंत तक देखें। यदि आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें ज्वाइन करें टेलीग्राम ग्रुप पर। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप GK current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो चलिए देर न करते हुए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, सैन्य फार्म क्या है? भारतीय सेना ने उन्हें क्यों बंद किया है? तो सबसे पहले आप यह जान लें कि सैन्य फार्म है क्या। तो देखिए, सैन्य फार्म जो है वह सैनिकों के लिए बनाया गया था। सैन्य फार्म में सैनिकों को गायों का स्वस्थ प्रद दूध उपलब्ध हो जाता था, इसीलिए इसको स्थापित किया गया था। क्योंकि उस समय क्या होता था कि शहरों से दूर सैन्य छावनी बनाई जाती थी, तो वहाँ पर सैनिकों को दूध की उपलब्धता जो है वह नहीं हो पाती थी। तो इसी वजह से इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके सैन्य फार्म को स्थापित किया गया था। लेकिन अब क्या है, अब शहरी विस्तार के साथ साथ कस्बों और शहरों के भीतर छावनियाँ बनाई जा रही हैं, जिस वजह से उन्हें सभी चीज़ें आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। तो अब इसकी आवश्यकता उन्हें नहीं है। और साथ ही कई बार सैन्य फार्म पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगे हैं, इसी वजह से इसे बंद किया जा रहा है। चलिए इससे रिलेटेड और भी आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट्स बता दिया जाए तो यहाँ देखिए, भारतीय सेना ने 132 साल की सेवा के बाद 31 मार्च को अपने सैन्य फार्म को बंद कर दिया है। इसकी स्थापना ब्रिटिश भारत में सैनिकों को गाय के दूध की आपूर्ति के उद्देश्य से की गई थी। ब्रिटिश भारत कहने का तात्पर्य यहाँ पर है, जब हमारे देश में ब्रिटिश शासन था उस वक्त इस फार्म की स्थापना की गई थी और अब भ्रष्टाचारों के आरोपों के बाद इसे बंद किया जा रहा है। देखिए, वर्ष 2012 में क्वार्टर मास्टर जनरल शाखा ने बंद करने की सिफारिश की थी और 2016 दिसंबर 2016 में फिर से इस फार्म को बंद करने की सिफारिश लेफ्टिनेंट जनरल डीबी सेकातकर के द्वारा किया गया था। पहला सैन्य फार्म जो है वह स्थापित किया गया था 1 फरवरी अठारह सौ नवासी में इलाहाबाद में।
और आज़ादी के बाद पूरे भारत में 130 फार्म में 30,000 मवेशियों की संख्या में वृद्धि हुई है। और बाकी तो वही सारी बातें हैं जो अभी आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक और किस बैंक ने रेपो दर से जुड़ी ब्याज दरें 0.75% तक कम कर दी है? तो देखिए, पंजाब नेशनल बैंक और इंडियन ओवरसीज बैंक ने रेपो दर से जुड़ी ब्याज दरें 0.75% कम कर दी है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए यहाँ पे वही सारी बातें हैं। पंजाब नेशनल बैंक और इंडियन ओवरसीज बैंक ने रेपो दर से जुड़ी ब्याज दरें 0.7% तक कम कर दी है। और भारतीय रिजर्व बैंक ने भी रेपो दर में 0.75% की कटौती की है। सबसे पहले हम जान लेते हैं पंजाब नेशनल बैंक के बारे में। तो पंजाब नेशनल बैंक भारत का एक प्रमुख और पुराना बैंक है। इसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे में लाहौर में की गई थी, क्योंकि उस समय भारत और पाकिस्तान एक ही था। तो अठारह सौ पंचानवे में पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके हेड हैं के सी चक्रवर्ती। अब जान लेते हैं इंडियन ओवरसीज़ बैंक के बारे में। तो इंडियन ओवरसीज़ बैंक भारत का एक बैंक है। यह बैंक बैंकिंग, बीमा और उद्योग में एक अगुवा बैंक है। किन किन चीज़ों में है? तो देखिए, यह बैंक जो है वह बैंकिंग, बीमा और उद्योग में एक अगुवा बैंक है। इंडियन ओवरसीज़ बैंक फॉरेक्स कारोबार तथा विदेशी बैंकिंग की विशिष्ट सेवाएं प्रदान करता है। इंडियन ओवरसीज़ बैंक की स्थापना 10 फरवरी 1937 में की गई थी। तो ये हो गया दोनों बैंक से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन। चलिए अब आपको रेपो दर, रिवर्स रेपो दर और नगद आरक्षित अनुपात सीआरआर के बारे में जानकारी दी जाए। सबसे पहले हम समझेंगे रेपो दर क्या है। जब बैंकों को रिजर्व बैंक आरबीआई के द्वारा, किसके द्वारा? आरबीआई से कम ब्याज पर लोन मिलेगा तो उनके फंड जुटाने की लागत क्या होगी? कम होगी, और इस वजह से वे अपने ग्राहकों को सस्ता कर्ज देंगे। जैसे हम लोन लेते हैं ना, होम लोन लेते हैं, पर्सनल लोन लेते हैं, कार लोन लेते हैं, तो यह सभी हमें कम ब्याज दर पर दी जाएगी। और यह कब होगा? जब बैंक को रिजर्व बैंक से कम ब्याज दर पर लोन मिलेगा। और इसके विपरीत अगर रिजर्व बैंक रेपो रेट बढ़ा देता है तो क्या होगा? बैंकों को पैसे जुटाने में अधिक रकम खर्च करनी होगी और वे क्या करेंगे, अपने ग्राहकों को भी अधिक ब्याज दर पर कर्ज देंगे यानी लोन देंगे, चाहे वो होम लोन हो, कार लोन हो या पर्सनल लोन हो। चलिए अब आपको बता दिया जाए रिवर्स रेपो रेट के बारे में कि रिवर्स रेपो रेट किस प्रकार से काम करता है। तो देखिए, रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है कि हमारे देश में जितने भी बैंक हैं उनके द्वारा जो भी कार्य किया जा रहा है, पूरे दिन में जितना भी बच, रकम बचता है वह उसे जमा कर देते हैं आरबीआई के पास, भारतीय रिजर्व बैंक में जमा कर देते हैं। और भारतीय रिजर्व बैंक क्या करता है, उन्हें उसी पैसों का ब्याज देता है यानी इंटरेस्ट देता है। तो भारतीय रिजर्व बैंक इस रकम पर जिस दर से बैंकों को ब्याज देता है उसे ही कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। अब आपको बता दिया जाए नगद आरक्षित अनुपात के बारे में कि यह क्या है। इसको शॉर्ट में हम कहते हैं सी आर आर। अब भारत में जितने भी बैंक हैं, जितने भी बैंक काम कर रहे हैं, सबके लिए एक रूल लगा दिया गया है। और यह रूल किसके द्वारा लगाया गया है, तो यह रूल जो है वह लगाता है भारतीय रिजर्व बैंक, और इस नियम को सभी बैंकों को फॉलो करना पड़ता है। अब वह नियम क्या है वह देखिए। इस नियम के तहत क्या होता है कि सभी बैंक अपने कुल कैश एक निश्चित हिस्सा किसको देते हैं, आरबीआई को देते हैं। मतलब कुल कैश का जो निश्चित हिस्सा होता है, जितना उसको डिपॉजिट करना होता है आरबीआई में, वह उसे आरबीआई को दे देते हैं और इसे कैश रिजर्व रेशियो अथवा नगद आरक्षित अनुपात सीआरआर कहते हैं। चलिए अब हम जान लेते हैं करंट रेट के बारे में। तो देखिए, करंट रेट है सीआरआर का 3.00%। उसके बाद रेपो रेट देखिए, रेपो रेट है 4.00% और reverse repo rate, reverse repo rate है 3.35%, एसएलआर है 18%। और बैंक रेट कितना है, तो बैंक रेट भी आप जान लीजिए। बैंक रेट है आपका 4.25%। बैंक के एग्जाम में ये पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इनमें से किस राज्य सरकार ने रिटायर होने वाले सभी डॉक्टरों को सेवा विस्तार देने का फैसला किया है? तो देखिए, यह किया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। राजस्थान सरकार ने रिटायर होने वाले सभी डॉक्टरों को सेवा विस्तार देने का फैसला किया है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। अब यहाँ देखिए, राजस्थान सरकार ने हाल ही में मार्च से लेकर के अगस्त में रिटायर होने वाले सभी डॉक्टरों को सेवा विस्तार देंगे और यह सेवा विस्तार जो है वह दिया जाएगा सितंबर 2021 तक। राजस्थान में कोरोना के मामले 60 हो चुके हैं। चलिए राजस्थान के बारे में जान लें तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर।
राजस्थान का सबसे बड़ा शहर जयपुर है। राजस्थान की कुल जनसंख्या है छः करोड़ पचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस। राजस्थान के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र, मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। राजस्थान से सटे हुए राज्य हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। ये पांच राज्य हैं जो इसके पड़ोसी राज्य हैं। राजस्थान राज्य की एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है। चलिए राजस्थान की भौगोलिक विशेषताएं आपको बता दी जाएं तो पश्चिम में थार मरुस्थल और घग्गर नदी इसके अंतिम छोर हैं। विश्व की पुरातन श्रेणियों में प्रमुख है अरावली। अरावली श्रेणी जो है वह राजस्थान के एकमात्र पर्वत श्रेणी है जो पर्यटन का केंद्र है और इसमें माउंट आबू और विश्वविख्यात दिलवारा मंदिर भी शामिल है। पूर्वी राजस्थान में दो बाघ अभ्यारण्य हैं। कौन कौन से हैं तो ये याद रखिएगा, एक है रणथंभौर और दूसरा है सरिस्का। और भरतपुर के समीप केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भी है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की दर्जा दी गई और कब दी गई तो 1985 में दी गई। राजस्थान की राजधानी जयपुर को भारत का पेरिस कहा जाता है। राजस्थान का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से धौलपुर है और सबसे बड़ा जिला है जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, केंद्र सरकार को किसने 24 घंटे में कोरोना वायरस संबंधी फर्जी खबरों पर लगाम लगाने के लिए एक पोर्टल बनाने का आदेश दिया है? तो देखिए यह पोर्टल जो है वह बनाने का आदेश दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। चलिए अब सुप्रीम कोर्ट के बारे में जान लेते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी 1 अक्टूबर 1937 में। इसकी स्थापना नई दिल्ली के तिलक मार्ग पर की गई और वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं शरद अरविंद बोबडे। यह हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में केंद्र सरकार को कोरोना वायरस संबंधी फर्जी खबरों पर लगाम लगाने के लिए एक पोर्टल बनाने का आदेश दिया है, जिससे कोरोना से जुड़ी फर्जी खबरों पर लगाम लगाने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने एक्सपायर हो चुके ड्राइविंग लाइसेंस और आरसी कब तक के लिए वैध करने की घोषणा की है? तो देखिए एक्सपायर्ड ड्राइविंग लाइसेंस और आरसी को केंद्र सरकार ने 30 जून तक वैध करने की घोषणा की है। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखें, केंद्र सरकार ने एक्सपायर हो चुके ड्राइविंग लाइसेंस, परमिट और आरसी 30 जून तक वैध करने की घोषणा की है। देशव्यापी तालाबंदी और सरकारी परिवहन कार्यालयों को बंद होने के कारण यह फैसला लिया गया है। अभी हाल ही में स्क्रैप नीति आरंभ की गई है, जिसके बारे में मैंने आपको कल बताया था। तो आप हमें बताइए कि इस योजना का आरंभ कब किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न में से किसके द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के कारण भारत वैश्विक मंदी से बच सकता है? तो देखिए, यह रिपोर्ट जो है वह जारी किया गया है UNCTAD के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। UNCTAD कहने का अर्थ है United Nation Conference on Trade and Development, जिसकी स्थापना की गई 1964 में। कहाँ की गई? तो जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। इसके फाउंडर हैं यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, UNCTAD संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन के द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस महामारी के कारण भारत वैश्विक मंदी में बच सकता है। चलिए अब आपको बता दिया जाए वैश्विक मंदी के बारे में कि वैश्विक मंदी क्या होता है। तो देखिए, वैश्विक मंदी विश्वव्यापी आर्थिक मंदी की अवधि है। इसमें IMF यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कई कारकों को ध्यान में रखता है, जैसे कि अगर 3% या उससे कम वैश्विक आर्थिक विकास क्या कहलाता है? वैश्विक मंदी कहलाता है, यानी वह वैश्विक मंदी के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Wipro limited, Wipro enterprises limited और डैश फाउंडेशन ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए 1125 करोड़ रुपए दिए हैं। तो देखिए, Wipro limited, Wipro enterprises limited और अजीम प्रेमजी फाउंडेशन ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए 1125 करोड़ रुपए दिए हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, Wipro limited, Wipro enterprises limited और अजीम प्रेमजी फाउंडेशन, इन तीनों ने मिलकर के 1125 करोड़ रुपए जो हैं वह कोरोना वायरस से निपटने के लिए दिए हैं, जिसमें देखिए विप्रो लिमिटेड ने 100 करोड़ रुपए दिए हैं और विप्रो एंटरप्राइजेज लिमिटेड ने 25 करोड़ रुपए दिए हैं, जबकि अजीम प्रेमजी फाउंडेशन ने 1000 करोड़ रुपए दिए हैं। तो कुल मिलाकर के तीनों ने 1125 करोड़ रुपए दिए हैं कोरोना वायरस से निपटने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत के किस राज्य के प्रसिद्ध शक्तिपीठ त्रिपुर सुंदरी मंदिर के पास सारे इक्यावन शक्तिपीठों की प्रतिकृति वाला दुनिया का पहला मंदिर बनाया जाएगा?
तो देखिए, इक्यावन शक्तिपीठों की प्रतिकृति वाला दुनिया का पहला मंदिर जो है वह बनाया जाएगा त्रिपुरा में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। कहाँ बनाया जाएगा? तो यह बनाया जाएगा त्रिपुरा में। चलिए हम त्रिपुरा के बारे में जान लें। तो त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। त्रिपुरा के गवर्नर हैं रमेश बैस और त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर हैं बिप्लब कुमार देव। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। भारत के त्रिपुरा प्रसिद्ध शक्तिपीठ त्रिपुर सुंदरी मंदिर के पास साढ़े इक्यावन शक्तिपीठों की प्रतिकृति वाला दुनिया का पहला मंदिर बनाने की घोषणा की गई है, जिसके लिए उदयपुर मौजा रोड पर स्थित फुलकुमारी गांव में लगभग 14.2 एकड़ भूमि आवंटित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान का अनुच्छेद 244 ए क्या है? तो देखिए, संविधान के अनुच्छेद 244 ए में असम के आदिवासियों के लिए कुछ नियम बनाए गए थे, उसी नियमों का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 244 में, और इसे संविधान में लाया गया था कांग्रेस सरकार के द्वारा। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें। हाल ही में कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक वीडियो संदेश में संविधान के अनुच्छेद 244 ए को लागू करने का वादा किया था। और यह वादा क्यों किया गया था? तो देखिए, यह वादा किया गया था असम के आदिवासी बहुल जिलों में लोगों के हितों की रक्षा करने के लिए। संविधान का अनुच्छेद 244 क्या है? तो देखिए, इस अनुच्छेद में आदिवासी बहुल जिलों के लोगों की हित की रक्षा है और साथ ही आदिवासी क्षेत्रों में स्वायत्त राज्य के निर्माण की अनुमति भी यह अनुच्छेद देता है। इसे वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस सरकार के द्वारा संविधान में लाया गया था। इसमें विधानमंडल और मंत्रिपरिषद का प्रावधान भी शामिल है। चलिए अब हम देखते हैं कि छठी अनुसूची और अनुच्छेद 244 ए में क्या भिन्नता है। अब यहाँ देखिए, संविधान की छठी अनुसूची और अनुच्छेद 244 ए कैसे एक दूसरे से भिन्न है। तो छठी अनुसूची के अंतर्गत अनुच्छेद 244 भाग 2 और अनुच्छेद 275 भाग 1 को शामिल किया गया है, जिसमें वहाँ के निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा प्रशासित स्वायत्त परिषदों के माध्यम से पूर्वोत्तर के कुछ आदिवासी क्षेत्रों में विकेंद्रित शासन और अधिक से अधिक राजनीतिक स्वायत्तता की अनुमति देता है। और यह अनुमति दिया जाता है संविधान की छठी अनुसूची के अंतर्गत, जिसमें कौन-कौन से जिले शामिल हैं? तो देखिए, असम के कार्बी आंगलोन, पश्चिमी कार्बी, दीमा हसाओ और बोडो प्रादेशिक क्षेत्र हैं। दूसरी ओर अनुच्छेद 244 ए आदिवासी क्षेत्रों को अधिक स्वायत्त शक्तियां प्रदान करता है। चलिए अब आपको बताया जाए अनुच्छेद 244 ए के बारे में। तो देखिए 244 ए को लागू किया गया था 1950 के समय में। इस समय अविभाजित असम की आदिवासी आबादी के कुछ वर्गों में एक अलग पहाड़ी राज्यों की मांग उठी थी। वर्ष 1960 में पहाड़ी क्षेत्रों के कई राजनीतिक दलों ने मिलकर के all party hill leaders conference की स्थापना की थी और एक अलग राज्य की मांग की थी। और इस आंदोलन की वजह से, इस मांग की वजह से 1974 में मेघालय का गठन किया गया था। मेघालय जो है वह असम से अलग होकर के एक राज्य बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ओडिशा राज्य सरकार ने किस पर्वत को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा महेंद्रगिरी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, ओडिशा राज्य सरकार ने महेंद्रगिरी को राज्य के दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में प्रस्तावित किया है। यह राज्य के गजपति जिले में एक पर्वत है। इसकी ऊंचाई 1501 मीटर है। महेंद्रगिरी राज्य की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। चलिए अब आपको बताया जाए बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में कि बायोस्फीयर रिजर्व होता क्या है। बायोस्फीयर रिजर्व एक विशेष पारिस्थितिकी तंत्र कह सकते हैं या आप इसे कह सकते हैं वनस्पति, जिसे सुरक्षा और पोषण की आवश्यकता होती है। यूनेस्को के अनुसार बायोस्फीयर रिजर्व स्थलीय और तटीय पारिस्थितिकी तंत्र के क्षेत्र हैं जो अपने सतत उपयोग के साथ जैव विविधता के संरक्षण के समाधान को बढ़ावा देता है। अब हम जान लेते हैं ओडिशा राज्य के बारे में। तो ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर। ओडिशा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। ओडिशा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा का सबसे बड़ा शहर है Bhubaneswar. Daily current affairs MCQ यहीं समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सभी का धन्यवाद।